नमस्कार प्यारे बच्चों, आपका स्वागत है उत्तर प्रदेश के नंबर वन विश्वसनीय channel UP board Hindi medium पर। मैं हूँ आपका हिंदी का शिक्षक ऋषि द्विवेदी और आपको पता है कि परीक्षाएँ सर पर खड़ी हैं और आपके पास टाइम है दो महीने, साल भर तो बिता दिया सारे सब्जेक्ट पढ़ के, हिंदी को बचा रखे थे ना लास्ट के महीनों के लिए, तो अब उसकी तैयारी शुरू कर दो, नहीं तो पता चलेगा सौ नंबर का पेपर है और दस नंबर पा के तो पास भी नहीं होता है, पूरे के पूरे नंबर चाहिए टॉप करने के लिए। तो अब इस लड़ाई को हम लोग बहुत बढ़िया तरीके से व्यवस्थित करेंगे, तैयार करेंगे। इस लड़ाई में हर चीज आपके पास होगी, पता होगा क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, हर चीज मैं आपको बताऊँगा। तो आज वही है, सभी लोग सेशन को शेयर कर दो, सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो जो नहीं हो, क्योंकि आपको पता है एग्जाम तक यहाँ से बढ़िया कंटेंट कहीं नहीं मिलेगा। सारे यूपी बोर्ड की सबसे बड़ी टीम आपको पढ़ा रही है UP board Hindi medium channel पर, कहीं इससे बेहतर कुछ मिल ही नहीं सकता। तो चलिए सभी लोग सेशन को शेयर कर दें, सेशन को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, और हम आपको बताते हैं कि हिंदी में पढ़ना क्या है, क्या क्या, क्योंकि समय कम है बेटा, पूरी किताब पढ़ने के तो दिन गए, वो तो साल भर का काम था। अब हमें करना यह है कि जो मैं बता रहा हूँ वो आप कर लो और हर चीज आपको मिलेगी, जो भी मैं बताऊँगा आपको वो सब कुछ मिलेगा, सारी तैयारी यहाँ पर पूरी तरीके से मिलेगी। तो सबसे पहले हम पहुँचेंगे जीवन परिचय पर, 80 शब्दों का जीवन परिचय, और बहुत महत्वपूर्ण बेटा, ये आपको, आपको पता, हर चीज आपको पता है कैसे लिखना है, लेकिन अब 50 जीवन परिचय याद करने का समय नहीं रहा। गद्य के तीन जीवन परिचय डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी और हरशंकर परसाई सबसे महत्वपूर्ण है। लिख लो, कॉपी को चिपका लो, कुछ भी करो, जो करना है करो, दिमाग पे चिपकाओ, याद करो। और काव्य में, क्योंकि काव्य भी उतना ही इंपॉर्टेंट है भाई, बराबर नंबर है तो काहे नहीं होगा। महादेव वर्मा, जयशंकर प्रसाद, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, ये तीनों याद कर लेना है। जीवन परिचय कहां मिलेगा, आप सर्च करोगे UP Board Hindi Medium के वीडियो सेक्शन में आपको जीवन परिचय मैंने इंपॉर्टेंट बताए हैं, वहाँ मिल जाएगा, बिल्कुल अस्सी शब्दों में मिल जाएगा, एक शब्द भी ज्यादा नहीं कम नहीं, बहुत बढ़िया से। आगे बढ़ते हैं, महत्वपूर्ण पाठ। अब देखो सारे पाठ पढ़ने का समय नहीं है, तो पांच साल के जो क्वेश्चन पेपर हैं उनको जाँच परख कर मैंने एक पैटर्न तैयार किया और मुझे मिला क्या, मुझे मिला यह कि गद्यांश के लिए ये चार पाठ महत्वपूर्ण हैं। हमेशा एक पैराग्राफ आता है, अशोक के फूल, तेजस्वी मन के संपादित अंश, निंदारस, राष्ट्र का स्वरूप। अशोक के फूल लिखा हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, तेजस्वी मन के संपादित अंश डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने, निंदारस हरशंकर परसाई ने, राष्ट्र का स्वरूप वासुदेव शरण अग्रवाल ने। और उसी पांच साल के पेपर्स के पूरे सेट में आपको इंपॉर्टेंट चैप्टर्स जो मिलेंगे, पवन दूतिका पहले से आठ पद तक, पूरा पवन दूतिका नहीं, पहले से आठ पद, श्रद्धा और मनु दूसरे पद से छठे पद तक, एक पद में चार लाइनें होती हैं, ठीक है। पुरुरवा और उर्वशी, पुरुरवा और उर्वशी बहुत इंपॉर्टेंट है। हिरोशिमा, क्योंकि आधुनिक मानव जीवन की सबसे बड़ी त्रासदी हिरोशिमा है, इस पर बहुत बार पूछा गया है, तो बिल्कुल दिमाग में बिठा लो। सब कुछ पढ़ाया गया, सब कुछ बताया गया है बेटा, सब कुछ बहुत ध्यान से समझ लो, एक एक चीज दिमाग में बिठा लो, बहुत कम समय है बेटा। और मैं चाहता हूं हिंदी में आपको मिले सौ में सौ नंबर, क्योंकि अब वो समय गया जब राइटिंग वाइटिंग में नंबर कटता था, अब स्टेप मार्किंग होती है, आपके हाथ में समय है, आप इसको मोल्ड कर सकते हो, परिवर्तित कर सकते हो। युद्ध का समय है, तैयार हो जाओ, ठीक है, लड़ाई शुरू हो चुकी है। चलो उसके बाद कहानी पर आ जाओ। कहानी में भी आपको केवल दो कहानियां, पंचलाइट और बहादुर तैयार करनी है। तीसरी की तरफ देखना भी मत, देखना भी मत तीसरी की तरफ। और किस प्रकार के प्रश्न कहानियों से तैयार करने हैं, तो बेटा कहानी का सारांश, मुख्य पात्र का चरित्र चित्रण, कहानी का उद्देश्य, केवल तीन प्रकार के प्रश्न उठा के देख लो दस साल का पेपर, चार्ट डालो उसे। और आपको अगर इस निष्कर्ष से अच्छा कोई निष्कर्ष मिले तो मुझे बताओ, मैं वही बता रहा हूं जो आपकी परीक्षा में आएगा। और इस जानकारी को उत्तर प्रदेश बोर्ड के हर एक बच्चे तक, लाखों बच्चे इस बार एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं, हिंदी तो सब में है, सबको भेज दो, सबको पहुंचा दो, सबको शेयर कर दो। नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं बार बार कह रहा हूं यूपी बोर्ड की सबसे बड़ी टीम आपको पढ़ा रही है UP board Hindi medium channel पर। इससे अच्छा कंटेंट मिलना तो सो, सोचना तो छोड़ो, मिलना मुश्किल है, ठीक है। तो चलो ये लड़ाई एग्जाम तक आपकी चलेगी। खंड काव्य में क्या पढ़ना है, क्या पढ़ना है खंड काव्य में? आपके हिस्से का खंड काव्य आपको पता है, और खंडकाव्य के सर्गों का सारांश आपको पढ़ लेना है। नायक नायिका का चरित्र चित्रण, दो चरित्र चित्रण एक खंड काव्य से तैयार करना है और सारांश तैयार करना है, बस। इसके अलावा उठा के कॉपी देख लो, पेपर देख लो, कभी कोई प्रश्न नहीं आया, कभी कोई प्रश्न आया ही नहीं तो हम पढ़ें क्यों भैया, समय नहीं है, अब वैसे ही कम है, रिवाइज करना है सब कुछ। तो आप खंड काव्य का, अपने खंड काव्य का जो आपके जिले में चलता है उस खंड काव्य का सारांश याद करोगे और उसके नायक और नायिका का, या कोई दो विभिन्न अलग अलग पात्र हैं तो उनका, जैसे कर्ण का, युधिष्ठिर का, कृष्ण का, जैसे मान लो रश्मिरथी है तो उसमें कर्ण और कृष्ण का चरित्र चित्रण याद करोगे, याद कर लोगे। सेशन को सभी लोग शेयर करो, तुरंत शेयर करो, सभी बच्चे, किसी बच्चे का हिंदी का पेपर इस वर्ष खराब नहीं होना चाहिए, यह मेरी जिम्मेदारी है और इस जिम्मेदारी में साथ आप लोग दोगे। सभी लोग सेशन को शेयर करो। चलो अनिवार्य संस्कृत, अब कोई कह दे कि अनिवार्य संस्कृत मुझे समझ में नहीं आया, कैसे नहीं समझ में आया? एक एक चैप्टर पढ़ाया है UP board Hindi medium channel, ये आपका चैनल है, आपका घर है। वीडियो सेक्शन में जाओ, भोज सौदार्यम से लेकर के सारा भोज प्रबंध का जो भोज सौदार्यम आप में है, वहाँ से लेकर के सब कुछ मुझे मैंने आपको पढ़ाया है। कहाँ तक? पंचशील सिद्धांताह तक, पंचशील सिद्धांताह तक आपको पढ़ाया है, ठीक है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बेटा सुभाषित रत्नानी है। सुभाषित रत्नानी क्यों सुभाषित रत्नानी सबसे इंपॉर्टेंट है? क्योंकि श्लोक की व्याख्या यहीं से आएगी। बाकी के लिए मैंने केवल 30-30 मिनट के आपके लिए वीडियोस बनाए हैं, छह चैप्टर्स के, एक घंटे में, दो घंटे में सब देख लोगे, सब देख लोगे, वीडियो सेक्शन में सब पड़ा है, केवल आपके लिए पड़ा है। अगर आप आज नहीं जागे तो समझ लो दो महीने बचे हैं, पूरा साल तो ये सोच लिया कि अंत में पढ़ूँगा हिंदी, अब हिंदी पढ़ने का समय है, अब हिंदी के लिए लड़ने का समय है, क्योंकि हिंदी में आपको नंबर थोड़ी सी मेहनत कर लोगे तो आपको 95 प्लस नंबर मिल जाएँगे और ये नंबर आपके रिजल्ट को ना टॉपर की लिस्ट में पहुँचा देंगे। और अगर मेहनत नहीं करोगे तो बेटा 30 नंबर 33 नंबर पाना भी हिंदी मुश्किल हो जाएगा, और अगर 60-70 पा भी जाते हो तो रिजल्ट तो खराब हो जाएगा ना। मैं ये नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ आपको ये पूरे नंबर मिले। तो अनिवार्य संस्कृत के आप वीडियो सेक्शन में सारी क्लासेस आपकी और सबसे बेहतर, सबसे बेहतरीन क्लासेस, आपको कोई भी एक शब्द का डाउट नहीं मिलेगा। और उसके बाद आ जाता है व्याकरण। व्याकरण में रस छंद अलंकार, डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी। रस छंद अलंकार आपको पढ़ लेना है। एक क्लास में मैंने रस छंद अलंकार को बिल्कुल कंप्लीट कर दिया है और यह रस छंद अलंकार आपके छह नंबर आपको दिलवाने जा रहे, जा रहे हैं। अनेकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द, सब कुछ आपको तैयार कर लेना है और सब डेटा है, सब कुछ आपको याद करना है। रसछंद अलंकार की क्लासेस आपको मिल जाएँगी। सबसे कठिन है अपठित गद्यांश आने वाला है, संधि समास नहीं आने वाला है, संधि और शब्दरूप नहीं आएगा, ध्यान रखो आपके परीक्षाओं में संधि और शब्द रूप नहीं आएगा, अपठित गद्यांश आएगा। टॉपिक नंबर टेन। तो अपठित गद्यांश क्या होता है? जो हमने न पढ़ा हो, हमारी किताब से बाहर का, तो ध्यान रखना उसमें भी खोज करके आंसर लिखने होंगे। वीडियो सेक्शन में बताया है मैंने कैसे अपठित गद्यांश सॉल्व करना है, तो सब कुछ तैयार होना चाहिए। अब शुरू कर दो लड़ाई, ठीक है बेटा, शुरू कर दो लड़ाई। और साथ ही बहुत सारी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके इतिहास के हैं, किसके? गद्य का इतिहास और काव्य का इतिहास, इसके लिए बहुत सारी वीडियोस मैंने वीडियो सेक्शन में पड़ी हैं, बहुत सारी, जो आप एक बार जाओ देखो, 50 क्वेश्चन आपको 20 नंबर दिलाएँगे वो 50 क्वेश्चन। तो क्यों पड़े हो चक्कर में? सबसे बेहतर प्लेटफॉर्म पर सबसे बड़ी टीम के साथ पढ़ना आपके लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद होने वाला है, क्योंकि आपको यहाँ से बेहतर कहीं कुछ नहीं मिलने वाला। आपकी परीक्षा की सबसे बेहतर तैयारी होगी। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो अभी भी डर रहे हो, जो आपको अभी भी चिंता है, तो डाउनलोड करो तुरंत Vidyakul App. क्या डाउनलोड करो? Vidyakul App. और वहाँ पर चल रहा है आपका क्या?
लक्ष्य बैच क्या चल रहा है? लक्ष्य बैच तुरंत डाउनलोड करो Vidyakul App लक्ष्य बैच। अभी केवल एक क्लास हुई है लक्ष्य बैच की, केवल आपको बताया गया है कि कैसे हम लोग उनचास दिनों में, उनचास दिनों में पूरा सिलेबस खत्म करने वाले हैं। तो अभी तुरंत जाओ Vidyakul App डाउनलोड करो और देखो लक्ष्य बैच की पहली क्लास। पहली क्लास आपको यह बता देगी ना कि आपको लक्ष्य बैच से जुड़ना है कि नहीं जुड़ना है, आपको टॉपर बनना है कि नहीं बनना है, आपको बावन लाख पचास लाख बच्चों में टॉप टेन में आना है कि नहीं आना है। तो यह संघर्ष जारी रहेगा, हम आपके लिए लड़ते रहेंगे, आपके लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट लाते रहेंगे। इसलिए आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो अभी के अभी, शेयर कर दो अभी के अभी, लाइक कर लो अभी के अभी, और हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद।